दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज से एक नई सीरीज की शुरुआत करने जा रहे हैं और सीरीज का नाम है TYK, यानी कि test your knowledge. Test your knowledge का जो ये वीडियो रहेगी दोस्तों, केवल और केवल 10 मिनट की वीडियो रहेगी रेगुलर बेसिस। और किस चैनल पर आएगी? Only top study YouTube channel पर रात में 9 बजे, जिसमें आपको डेली बेसिस पर 25 से 30 क्वेश्चंस मिलेंगे। 25 से कम नहीं मिलेंगे और 30 से ज़्यादा नहीं मिलेंगे, बट रेगुलर मिलेंगे रात में 9 बजे। फिर से बता देता हूँ, only top study YouTube channel पर। चाहे आप SSC जीडी की तैयारी कर रहे हैं, यूपी पुलिस की कर रहे हैं, Railway की कर रहे हैं, टीचिंग के एग्जाम की कर रहे हैं, या फिर किसी भी State Exam की तैयारी कर रहे हैं, तो प्यारे दोस्तों आप इस वीडियो को रेगुलर फॉलो करिए, आपकी GK बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और 25 में से आपका स्कोर कितना रहेगा कमेंट बॉक्स में बताना, और प्यारे दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। महान सम्राट अशोक किस वंश के थे, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है वीडियो को शुरू करने से पहले, तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे? प्यारे दोस्तों, अगर आपको आंसर पता है ना तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यही है टेस्ट योर नॉलेज, यानी कि अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, और नहीं पता है तो जब तक मैं आंसर बताता हूं उसका वेट करिए। पहले क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा जाकिर हुसैन, ठीक है। ये भारत के प्रथम, प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया था, किसने किया था दोस्तों? जल्दी से आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में, फटाफट सबका आंसर आना चाहिए। हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग दोस्तों किसने किया था? तो राइट आंसर रहेगा अरबों ने, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। प्यारे दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आता है, महान सम्राट अशोक किस वंश के थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट आंसर बता दीजिए, महान सम्राट अशोक किस वंश के थे दोस्तों? देखिए राइट आंसर रहेगा मौर्य वंश के, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, इटली के इटली के एकीकरण का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा मेजनी को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया?
प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व दोस्तों किसने किया? तो राइट आंसर इज जर्मनी ने, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। यह आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, तो आप लोगों के लिए एक मास्टर PDF है। ये मास्टर PDF मात्र एक सौ सत्तर रुपये की है और इस मास्टर PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, सारे मीन्स सारे, ठीक है। अलग से कोई भी सब्जेक्ट की PDF या बुक लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल इतना पढ़ लेना, पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे Message करेंगे तो यहाँ से भी मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, जनपद की जानकारी मिलती है। दोस्तों जनपद की जानकारी मिलती है, छठे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध साहित्य से, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर। देखिए सातवां क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था, तो राइट आंसर रहेगा लोथल, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आठ है, उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? दोस्तों उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? तो राइट आंसर रहेगा अवंतिका, यानी कि आठवें क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत के पहले मानव रहित टैंक का नाम क्या है? भारत के पहले मानव रहित टैंक का नाम क्या है? राइट आंसर रहेगा मुंत्रा, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। देखिए दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रह्मांड के सबसे गर्म ग्रह की खोज की गई है, उस ग्रह का नाम क्या है? दोस्तों उस ग्रह का नाम है कोल्ट नाइन बी, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन है, किस वर्ष में संविधान आधारित मतदान आयु किस वर्ष को संशोधित कर 18 वर्ष किया गया? देखिए ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1981 में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए बारहवां क्वेश्चन है, दुनिया का पहला थ्री डी मुद्रित जेट इंजन किस देश ने विकसित किया है?
दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? गरसोप्पा जलप्रपात मेरे प्यारे दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा कर्नाटक राज्य में स्थित है, यानी कि right answer is option A, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, टीबी रोग की रोकथाम के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? टीबी सॉरी टीबी रोग की रोकथाम के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? तो बीसीजी, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। आई होप कि आप सबने भी यही आंसर लगाया होगा। चलिए पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर बताइए, पायरोमीटर निम्नलिखित में से किसके मापन में प्रयुक्त होता है? पायरोमीटर का दोस्तों उपयोग किया जाता है उच्च ताप को मापने के लिए, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। सोलहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई? राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत दोस्तों कब हुई? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1988 ईस्वी में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों सत्रहवां क्वेश्चन है, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है। तो ये दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा सांख्य दर्शन, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अठारहवां क्वेश्चन है, नवोदय विद्यालय में दाखिला किस कक्षा में होता है? दोस्तों सही उत्तर रहेगा आपका छठी कक्षा में होता है, यानी कि अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं? दोस्तों भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं? तो राइट आंसर रहेगा तीन अंग होते हैं, यानी कि उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्रांति को अक्टूबर की क्रांति कहा जाता है? दोस्तों किस क्रांति को अक्टूबर की क्रांति कहा जाता है? तो राइट आंसर रहेगा रूसी क्रांति को, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
इक्कीसवां क्वेश्चन है, गुजरात की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? गुजरात की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो राइट आंसर रहेगा नर्मदा नदी को, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, यदि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित हो तो संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो देखिए एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन लिखा है यहाँ पे, आंसर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। यदि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित हो, यानी कि इस क्वेश्चन से पता चलता है कि जो संयुक्त अधिवेशन होता है उसकी अध्यक्षता दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है। अगर लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित हो तो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता दोस्तों कौन करेगा? लोकसभा का उपाध्यक्ष करेगा, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए तेईसवां क्वेश्चन है, यंग इटली नामक संगठन किसने बनाया? दोस्तों ये बनाया था मिजेनी ने, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। चौबीसवां यहाँ पर क्वेश्चन है, भारत का महान्यायवादी कब तक पद धारण कर सकता है? तो राइट आंसर रहेगा राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न तक, यानी कि right answer is option A. पच्चीसवां क्वेश्चन है, किस राज्य की लोकसभा सीटें सबसे ज्यादा है? तो सबसे अधिक सीटें दोस्तों तो ये किसकी हो जाएगी? उत्तर प्रदेश की, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अब इन 25 क्वेश्चन में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई थी? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में बताना है। प्यारे दोस्तों, मास्टर PDF अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ली है तो मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करने से मिल जाएगा। तो यहाँ से आप PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। उस लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है और PDF आपको सभी सब्जेक्ट की मिल जाएगी। व्हाट्सअप पर PDF लेने के लिए व्हाट्सअप पर पेमेंट का स्क्रीनशॉट भी भेजना आवश्यक है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।